11 अगस्त को यानी आज हरितालिका तीज है। कई महिलाएं इस दिन व्रत रखती हैं। त्योहार से पहले 10 अगस्त को उत्तर प्रदेश के Muzaffarnagar के बाजारों में महिलाएं mehendi लगवाने, खरीदारी करने पहुंची थी, लेकिन एक हिंदूवादी संगठन के कार्यकर्ता यहां त्योहारी माहौल के बीच नफरत के रंग घोलने पहुंच गए। संगठन का नाम है Kranti Sena, जिसने ऐलान किया था कि 10 अगस्त को वो किसी भी Muslim कारीगर को Hindu औरतों के हाथों में mehendi लगाने नहीं देगा। संगठन के कार्यकर्ता शहर के बाजारों में पहुंचकर चेक करने लगे कि कोई महिला किसी Muslim पुरुष से mehendi तो नहीं लगवा रही। इन कार्यकर्ताओं ने दुकानों, beauty parlors में चेकिंग की, साथ में व्यापारियों को चेताया भी कि कोई Muslim पुरुष किसी Hindu महिला को mehendi लगाते नहीं दिखना चाहिए। इसके नेताओं ने 10 अगस्त को नफरत भरे पोस्ट फेसबुक पर लिखे। संगठन के महासचिव Manoj Saini ने चेकिंग का वीडियो पोस्ट करते हुए लिखा कि किस-किस बाजार में उनके लोग गए थे और ये भी बताया कि व्यापारियों ने उन्हें आश्वासन दिया है कि Muslim पुरुषों को mehendi लगाने के लिए नहीं रखेंगे। एक वायरल वीडियो में वो कह रहे हैं, हमें पता चला है कि ब्यूटी पार्लर में काम करने वाले Muslim पुरुष love jihad के तहत काम करते हैं और mehendi लगाने के बहाने Hindu लड़कियों को फंसाते हैं। हमने ब्यूटी पार्लर वालों से कहा है कि अपने यहाँ कटिंग, मेकअप वगैरह के काम के लिए Muslim कारीगरों को न रखें। हम नज़र रखे हुए हैं, अगर कोई पाया जाता है तो हम दुकान चलने नहीं देंगे। एक धर्मवादी संगठन के नेता दुकान वालों को धमका रहे हैं कि अगर मुस्लिमों को काम पर रखा तो उनकी दुकान चलने नहीं देंगे।
mehendi का प्रोग्राम तो नहीं रखते आप?
भाई mehendi मत लगवाइए।
mehendi का प्रोग्राम तो नहीं रखते? mehendi उहंदी लगाने का तो mehendi वेहंदी का प्रोग्राम रखते हो लगवाने का?
कल को कोई भी मिल जाए।
इन्हीं के एक सहयोगी हैं राजेश कश्यप, Kranti Sena के जिला महासचिव हैं। वो एक कदम और आगे बढ़ गए। उन्होंने फेसबुक पर लिखा, Muslim युवक अगर हरियाली तीज पर mehendi लगाते दिखाई दिए तो Kranti Sena अपने स्टाइल में सबक सिखाएगी। अब सवाल ये कि इस Kranti Sena का स्टाइल क्या है, मारपीट या कोई और तरीका? द टाइम्स ऑफ इंडिया अखबार ने एक दुकानदार को कोट करते हुए लिखा, हम किसी को धर्म के आधार पर कैसे काम पर रख या हटा सकते हैं, वो भी तब जब कभी भी हमारे स्टाफ की कोई कंप्लेन नहीं आई हो। ऐसे में हम धर्म के आधार पर किसी को नौकरी से कैसे निकाल सकते हैं। एक सवाल ये भी है कि इस मामले में पुलिस ने क्या कार्रवाई की? कुछ नहीं। एक समूह के लोग दुकानों में जाकर लोगों को धमका रहे हैं और पुलिस ट्वीट करती है कि पुलिस द्वारा लगातार गश्त की जा रही है और सौहार्द बिगाड़ने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। हालांकि सोशल मीडिया पर जो लोग खुले तौर मुस्लिमों को काम पर नहीं रखने को कह रहे हैं या धमका रहे हैं कि काम पर दिखे तो दुकानें नहीं चलने देंगे, ऐसे लोगों के खिलाफ पुलिस ने कोई कार्यवाही नहीं की है। Muzaffarnagar के एसपी अर्पित विद्यासागर ने टाइम्स ऑफ इंडिया से कहा कि इस मामले में उनके पास अभी तक कोई शिकायत नहीं आई है। उन्होंने कहा कि अगर उन्हें पता चलता है कि किसी दुकानदार पर किसी को नौकरी से निकालने का दबाव बनाया गया तो उसके खिलाफ तुरंत एक्शन लिया जाएगा। सोशल मीडिया पोस्ट पर कार्रवाई करने वाली यूपी पुलिस शिकायत का इंतजार कर रही है। इस बात का इंतजार कर रही है कि कोई घटना हो तो फिर उसके बाद कार्रवाई की जाए। और ये कौन सा लॉजिक है भाई कि Muslim पुरुष mehendi लगाएगा तो love jihad हो जाएगा।